साथी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, कमेंट करें, सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें साथी आज हमारे साथ स्टूडिम उपलब्ध हैं, जिहां आप समझ गए होंगे, पिछले दिनों भाई मनोज गुमार लाकडा जी, जो हर्याना के एक बहुत ही परतिष्ठित सिक्षक हैं, एक आदर सिक्षक के रूप में जिनको जाना जाता है, हिंदी के अध्यापक होते विज्ञान के ख्षेतर में बड़ी उपलब्ध हैं, राष्ट्य और अंतराष्ट्य श्तर पर उनके बच्षों ने अपनी इक अलग पहचान बनाई है, ऐसे ही सिक्षक साथी जिनको जिनका चेन हुआ है, राष्ट्य शिक्षक पुरुषकार 2020 के लिए वो आज हमारे साथ स्टूरिम उपलब्ध हैं, मनोज भाई आपका स्वागत है आज की इस विशेश कारेकरम है, सबसे पहले तो आपको बहुत-बहुत सूब कामना है कि आपको 2020 का राष्ट्य शिक्षक पुरुषकार मिला है, और दूसरा ये भी कि हमारे लिए खुशी की बात है कि हमने आपसे मेरा पहला प्रशन यही है कि कैसा फिल कर रहे हैं इस हवाड के बाद जी बहुत अच्छा लग रहा है दिक्षेंदर जी पहले तो आपकी जो साती हैं सभी की जो सुबकामना है मुझे मिली हैं, मैं उनका तहदिल से जो है धन्यवाद करता हूँ, और ये सुबकामन इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है, तो वो कहानी एक शिक्षक किया आपने जो पिछली बार मेरा जो इंटर्व्यू किया था, उसमें वो कहानी बता दी थी, और जो आज बड़ा अच्छा लग रहा है कि मैं हर्याना से एक मातर शिक्षक हूँ जो इसके लिए में चैनि बलकि शिक्षकों के लिए भी अनुकरणिये हैं और शिक्षकों के लिए भी परस्षट करते हैं कि आप इस तरह के कारिया करके समाज में एक उपलब्धी हासिल कर सकते हैं, और मेरी बात वो आज रितार्थ हुई है, कि आज आपने आपको रोल मोडल के रूप में प्रितर में कि ये अलग-अलग उपलब्धियां हासिल करके दिखा सकता है, तो आपको कैसे कितना प्राउड फिल होता है कि इंदी का ध्यापक और इस तरह की उपलब्धियां, जी बिलकुल गर्व महसूस होता है, गर्व होता है अपने बच्चों पे जब आपके बच्च हमारी जो भावनाई है और देखो जिस समाज में हम रह रहे हैं और वो समाज के परती हमारा जो लगाओ है या जो समाज को आज हम बिल्ड कर देंगे, जितने भी हमारी जो नेतिक मुले है या नेतिक शिक्षा है या और दूसरी शिक्षा है जैसे आईटी छेतर है या साइ अच्छी चीजे परदान करेगा तो मेन उदेश्य हमारे शिक्षा का यह होना चाहिए कि हम जो है एक ऐसे समाज का गठन करें जहां पर बहुत अच्छे इंसान बनाने की बात हो और क्योंकि आजकर सारा एको अच्छे इंसान बनाने की बात करें और वेद में आता है करना होना चाहिए एक समाजिक विक्ति का यह दाइत्तु बनता आपने समाज की बात कई है और एक समाजिक शेत्र में मनोज भाई से जुड़े हुए कुछ सिक्षक साथियों से मैं आपकी बात करवाना चाहूंगा हमारे साथ ही जो को डिरेक्टर है मिशन आरिवर्ट के हर प्यार लेना चाहेंगे सबसे पहले मेरे साथ है नविलाठर जी और आप विलोंग करते हैं मेवात में जो संचालित एबियस फाउंडेशन है उसके प्रोग्राम ऑफिसर के तोरूपर कारे कर रहे हैं और आपने काफी समय मनोज जी के साथ बिचाया है तो आप जो मनोज ज को चैन हुआ है राष्टे शिक्षक प्रूशकार के लिए हरियाना से एक मातर सिक्षक है उस बारे में आपकी क्या परतिकरिया है मैं सबसे पहले तो मनोज जी को तहदिल से बदा ही देता हूं उसमें होने के लिए और यह पूरे हरियाना के लिए गोरों की बात है कि हिंद बहुत ही आस्टेरिया जनक काम रहे हैं उनके और मिवात में उनका काफी अनुबव रहा है काम करने का दो हजार चार तक वो रहे दो तिन साल उन्होंने बिताए और अभी पीछे भी वो आठ महीने के आसपास दो स्विद्धेल्यों में बिताद काम करके गए हैं वहाँ पे भी उनको बहुत पिछड़े हुए स्कूल मिले थे और बहुत ही अपने अनुबव के साथ बहुत अच्छा कारिया वहाँ पे किया है बहुत महनती टीचर हैं और बहुत लंबे समय से वो महनत करते आ रहे हैं और उनकी सबसे अच्छी बात है किसी भी काम के लिए उनको यह नहीं होता कि यह पोसीबल नहीं है जो वह सोचते हैं उपने साथियों की टीम बना के करते हैं बच्चों की मदद लेके करते हैं तो उनका पढ़ाने की जो रूची है वह बिलकुल बच्चों पर अधारित होती है दन्यवाद नवीन जी का आईए अब अब चलते हैं हमारे एक और साथ ही सजन राठी जो जिन जिले में काररत हैं और वो भी काफी समय से मनोजी के साथ विविन कारिक्रमों के मादम से जुड़े रहते हैं अब उसमें जुड़ाओ है आए उनकी परतिकरिया भी हम जाना चाहेंगा सजन जी क्या परतिकरिया रास्ट्रिय पुरुषकार जो सिक्सक के तोर पर मनोजी को मिला उसके बारे में आपकी सबसे पहले तो मनोजी को बहुत-बहुत सुबकामना एं धेरो बदाया उनके उजवल विशे की कामना करते हैं कि वह इसी परकार उपलवदियों को पराप्त करते हैं जो अभी अभी उन्होंने हाल में ही पराप्त की है मनोजी के मेरा जो जुडाव है पिछले चार-पांच सालों से रहा है कई सामाजी के संगठन के युवा निर्मान के अभियान में मैं उनसे मिलता जुलता रहता हूँ हुजुन में जो लगन है जो जज़बा है जिसका उन्हें एक भरपूर या विशेज के हैं कि सरकार की तरफ से जो इनान दिया गया है वो एक अभी द्यापक के लिए बहुत बड़ी उपलवदी है और उन जैसा व्यक्ति समाज में एक उधान परस्तुत करता है अभी हापिस चलते हैं हमारे स्टूडियो और दिक्सेंदर जी आप बात्चित जारी रखें मनोजी के साथ तो बहुत बहुत धन्यवाद भाई हरपाल जी आपने हर्याना के दो दिगज सिख्षक साथियों से बात करवाई हैं दोनों के दोनों सिख्षक भी हैं और उसके साथ सा समाजिक कारिकरता के रूप में जाने जाते हैं जहां मेवात और गुरुग्राम के और पलवल फरिदाबाद के एरिया में बच्चों को ना शिर्फ शिक्षा बलकि खेल के माध्यम से समाज में एक नई परतिष्ठा और पद दिलवाने के लिए अग्रशर और बहुत मेहनत करने वाले भाई नवीन लाठर जी को आपने सुना और साथी साथ आरे समाज के युवा संगठन सारोदेशी कारियोग पृषद के कारेकारी परधान और एक शिक्षक युवा निर्मान अभ्यान के माध्यम से समाज में काम करने वाले भाई सजन राठी जी को आपने सुना जिनको हरपाल जी ने हम से रूबरू करवाया तो मनो जी क्या कहेंगे अब आगए? मैं दोनों साथियों का शुक्र गुजार हूँ और उनके जो शुब वचन और शुब कामनाई जो उन्होंने मुझे दी हैं उनका भी मैं तहजल से धन्यवाद करता हूँ और मैं कहना चाहूँगा सिर्फ अपने बच्चों के बारे में कि वो यह वो बच्चे थे जिनको सिर्फ उनके परतिभाएं पहचानने का जो और तरासने का जो काम है वो मैंने किया है और यह बच्चे जो है आप भी एक अच्छे पोस्टों पर जाएंगे तो इससे बड़ी कोई व्यक्ति टार्गेट करता है लक्षे को निरधारित करता है उसको एचिव कर लेता है उसके बाद ठोड़ा रिलैक्स हो जाता है तो क्या मनोज कुमार लांगडा जी इस उपलब्दी के बाद अपने सामाजी कारियों को यह आपने जो स्कूल के शिख्षक के सेत्र में जो कारे तो उनको स्थिल कर देंगे या इसी गतिशा आगे लगे रहेंगे सर मैं समझता हूं एक राष्टे पुरुषकार जब किसी भी शेक्षक को या किसी भी साथी को मिल जाता है तो उसके जिम्मेदारिया जो है वो बढ़ जाते हैं और उसको उसे जिम्मेदारियों का एसास हरदम रहना चाहिए और जो उसने कारे किया है उसको आगे बढ़ाते रहना चाहिए तो स्थिल था तो एक अगर कहीं पर पानी रुका है तो वहां पर भी काई जम जाती है तो कहने का मतलब यह है कि हमें स्थिल तो रहना नहीं है और पानी के तरह चलना ही जिन्दग करते हैं दिक्कत सबसे बड़े यह है कि वह परिवार को इतना से में नहीं दे पाते परंतु परिवार को संभालते उनकी धर्मपत्निय उनका बेटा हमारे साथ जुड़ा हुआ हम उनसे प्रतिग्रिया लेंगे उसके बाद फिर दुबारा मनोजी से बात करें मुझे बिल्कुल बिल्कुल इससे मुझे बहुत खुशी हो रही है और मैं यही कहना चाहूँगा कि आप भी इस वीडियो को देखकर और प्रेरी तो है और आप भी ऐसा कुछ करने की प्लानिंग करें करें और कोशिश करें तो साथ यह थे आदित्य चोधरी जो मनोज कुमार जी के सुपूतर हैं तो मनोज जी आपको जो है आजिती जी भी बड़े खुश है उनको भी लगता है कि हाँ प्राउड फील करने वाली बात है और इतना बड़ा एवार्ड इतना बड़ा सम्मान और सबसे बड़ी बात जो मैं बार बार कहा रहा हूं मैंने उस ग्रूप में भ पड़ी उपलब दी ये थी कि हमें मनोज जी के नाम को ढूंड़ने में कोई दिक्कत नहीं आई 47 47 साथियों के नाम पूरे देश से चाटे गए उनमें सबसे उपर जो लिखा हुआ नाम था मनोज कुमार लगड़ा जिसके बाद ज्यादा लिश्क देखने की जूरूत नह सामनान जी अब आपका हमें मैसेज आएंगे खास करके विद्यारतियों के लिए अधिशायों के बारे में क्या किया दो से चीजह और यह चीजे जो है वह मैने अपनी च्छितर में आगे बढ़े और लगन के साथ बढ़े तो कि मैनत करते रहना चाहिए उसका फल जो है उसको जुरूर मिलता है तो मेरा संदेश यही है कि बच्चे जो है अपने काम के परती या अपनी शिक्षा के परती जुड़े रहे तो आप सिक्सकों को क्या अपनी लेकिन मेरे लिए बड़ा प्रिये शब्द है कि क्योंकि जहां पर कॉम्पटिक्शन शब्द हट गया तो फिर कोई बात ही नहीं है हमें प्रती प्रदा तो करनी चाहिए और एक अच्छी भावना के साथ करनी चाहिए तो जो शिक्षक साथी रहे गए हैं उनके लिए क्या क्या संदेश देंगे वह जो नहीं कर पाएं बिलकुल लास्ट कॉर्णर के ऊपर पहुंचने के बाद भी वह इस काम्यावी को नहीं चूपाए हैं उनके लिए क्या संदेश देंगे जी मैं तो इसके बारे में ही कहुँगा कि जितने भी साथी हैं वह दुबारा से जो है म राशनी की बात है और जुरूस जो शिक्षा की भाग है और जो हमारे अधिकारी है या कहते हैं उनके बच्चों की दुआएं हैं और साथियों की शुब कामना है जुरूर उनको भी आगे लेकर के जाएगी तो यह हैं मनोज लाकडा जी जिन्नों ने बताया कि किस परकार क वह सभी जानते हैं वह भी एक देश की बहुत बड़ी धरवर के रूप में जिनको जानते हैं अंतरश्ट स्तर पर उन्होंने देश को बहुत बड़ी ख्याती दिलवाई जापान में जाकर कि वह मैडल लेकर कि आए आज आप भी नेशनल स्तर पर आपका एक सम्मान जो है तो इस स्तर पर यहां आकर कि आप क्या कहना चाहेंगे कि पिताजी को भी आज आप याद कर रहे होंगे कि पिताजी होते तो वह में जह और ज्यादा उनको प्रसंता होती ऐसा कुछ दिक्षिंदर जी बिलकुल मेरे जो रोम रोम है वो कई बार जो है जब आप पिताजी की बात करते हैं जिस दिन मुझे पुरुष्कार मिला यह गुशन हुई थी चैनित हुआ था उस दिन मुझे पिताजी बहुत याद आये थे और क्योंकि यह न की भी दुए थी और वह बार कि बेटा यह काम करना है वह काम करना है आपको आगे बढ़ना है तो इस तरीके का प्रेना शूप मेरे रही है, साथ में मुझे खुशी इस बात की है कि पिता जी को वीवी गरी जो हमारे राश्टपती थे उनकी तरफ से सम्मान पत्र मिला था और साथ में जापान और दूसरे देशों और दूसरे खेलों के लिए उन्होंने काफे कुछ काम किया था, तो मुझे गर्व है कि अपने ही गाउं में और एक ही परिवार में हम दो जो है राश्टपती पदक से सम्मानित हो जाएंगे, कईना के बच्चों पर दवाव रहेग मेरे गाउं के जो पैतरी गाउं के जो लोग है, सरपंच है और वो भी उनको भी गर्व महसुस होता है कि एक ही परिवार से दो नेशनल लवाड़ है बड़े गर्व की बात तो है कि आज पूरा हरियाना गर्व कर रहा आपके उपर भी और अधने बाउजी के उपर भी जिन्होंने अंतरश्ट इस तर पर इस हरियाना की पहचान बनाई है अंतमेवा आपसे पूछना चाता हूँ यह व्यक्तिकत सवाल है आप मना भी कर सकते हैं आपका यह अवार्ड किन को डेडिकेट है रिद्न मेरा यह जो अवार्ड है वो बच्छों को डेडिकेटिड है जो बच्छें जिनको मैंने पढ़ाया आधैए और जो मेरे साथ रहे हैं कुछ बच्चे ऐसे थे कि जिनके जो माबाप है उनको कहीं नहीं गुमाया मैंने मुझे गर्व है कि मैंने उनको हरियाना भोपाल हरीदोवाज केरल पता नहीं कहा का किन-किन परतियोगता में पूरा मैंने उन लोगों को उन बच्चों को जो है कि Healthy online ले मुझे गर्व है अपने विद्यारतियों पर गर्व है मनोज लाकड़ा जी को और हमें गर्व है मनोज लाकड़ा जी के उपर मनोज जी आपको पुना एक बार फिर इस बहुत बड़े सम्मान के लिए पूरी मिशनारिय और चीम के और से हार्दिक शूब काम नहीं बाइद इ तो साथ यह थे मनोज लाकड़ा जी मैं हूँ दिक्षेंद्र आ रहे हैं और आप देख रहे थे मिशनारिवर्थ कारेकरम था कहानी आदर शिक्षक की आज हम आप सको रूबरू करवा रहे थे अभी हाल ही में चैनित हुए राष्ट्य शिक्षक पुरुषकार 2020 के लिए भ भी आप हैं इसको शेर कीजिए ताकि और लोग भी समाज के इस बड़े और एतिहासिक कारिये से प्रेड़ना लेश के जुड़े रहे हैं मिशनारिवर्थ के सब्सक्राइब करना ना भूले